दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास और बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं बात करने वाला दो प्रीमियम ब्रांड्स के टीवी को कंपेयर और जो 2020 की बहुत ही बेहतरीन मॉडल है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ एलजी के UN7300 को कंपेयर करेंगे samsung के TU8570 से। दो के दोनों ही टीवी बहुत ही धमाकेदार टीवी है, बहुत ज़्यादा लोगों को कंफ्यूजन है, बहुत सारे कमेंट्स भी आ रहे हैं। तो आज के वीडियो में इसी टीवी के बारे में बात करेंगे, बताएंगे सारी डिटेल्स इस टीवी से रिलेटेड, कौन सी टीवी अच्छी है, कौन सी बुरी है, क्या अच्छा है क्या बुरा, सब कुछ कवर होने वाला है। इसी के साथ ही साथ आप वीडियो के एंड में डिसाइड कर पाओगे कि कौन सी टीवी आपके लिए परफेक्ट होगी। तो सब कुछ होने वाला है धमाकेदार इस वीडियो में। लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल में पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टनटना शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. So let's get started. दोस्तों, इस कंपैरिजन को समझने के लिए यहाँ पे मैं एक तरफ रख लेता हूँ LG के UN7300 को और दूसरी तरफ रख लेते हैं samsung के TU8570 को, और इस कंपैरिजन को आप आसानी से समझ पाओ इसके लिए मैंने यहाँ पे डिवाइड किया अलग अलग कैटेगरी में। जैसे सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डिस्प्ले और पैनल के बारे में, उसके बाद बात करेंगे ऑडियो क्वालिटी के बारे में, कनेक्टिविटी, डिज़ाइन और स्मार्ट फीचर्स, ये कैटेगरीज आपको देखने मिलेंगी स्टार्ट टू एंड, जिससे आप आसानी से समझ पाओ। तो यहाँ पे सबसे पहले पिक करते हैं picture picture quality, display panel के बारे में। तो यहाँ पे जो LG UN7300 2020 का मॉडल, उसमें आपको में आपको 4K का रेजोल्यूशन देखने मिल जाएगा। IPS panel के साथ आने वाली टीवी है, 10 बिट का पैनल है, मतलब यहाँ पे 1 मिलियन से भी ज़्यादा कलर देखने मिल जाएंगे। और IPS panel है तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे वाइड व्यू एंगल्स आपको इस टीवी में देखने मिलेंगे। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात करें ब्राइटनेस निट्स के बारे में, तो यहाँ पे 350 निट्स की ब्राइटनेस निट्स दी गई है। और कॉन्ट्रास्ट रेशियो की बात करें तो ग्यारह सौ रेस टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशियो दिया गया है। डायरेक्ट एलईडी बैकलाइटिंग सोर्स दी गई है इस टीवी में। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे 4K अपस्केलर टेक्नोलॉजी यूज की है, जहां पर HD का कंटेंट आपको 4K में अपस्केल होकर दिखाया जाएगा। तो ये अपस्केलिंग के मामले में भी ये टीवी काफी अच्छा परफॉर्म करने वाली है। इसी के साथ ही साथ कलर को इंप्रूव करने के लिए यहाँ पे LG यूज कर रहा है dynamic colour technology, true colour accuracy का सपोर्ट आपको देखने मिल जाएगा। और यहाँ पे एडिशनली नॉइस रिडक्शन का सपोर्ट दिया गया है, जिसमें आपको जो बैकग्राउंड में जो भी इमेजेस या फिर वीडियोस में जो नॉइज होता है वहां पे इसको इंप्रूव करने के लिए नॉइस रिडक्शन जैसी टेक्नोलॉजी आपको देखने मिल जाएगी। और ये सब काम करने के लिए जो बैकग्राउंड में जितनी प्रोसेसिंग होगी उसको मैनेज किया जाएगा क्वाड कोर प्रोसेसर के थ्रू, जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी इस टीवी की। और बात करें टीवी के स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट के बारे में, तो इस टीवी में आपको 50 हर्ट्ज का स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट देखने मिल जाएगा। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे एचडीआर कैपेबिलिटीज को हम लोग कैसे भूल सकते हैं, तो इस टीवी में आपको H D R, H D R ten, H D R ten pro, H L G pro सभी का सपोर्ट देखने मिल जाएगा। और अब यहाँ पे सबसे बड़ी खास बात इस टीवी की मेजर हाईलाइट की गेमर्स के लिए, यहाँ पे आपको वेरिएबल रिफ्रेश रेट देखने मिल जाएगा, A L L M मतलब ऑटो लो लेटेंसी मोड का फीचर दिया गया है, जिसमें आपको जो इनपुट लैग होगा बहुत ही कम होगा और गेमिंग के लिए बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस देख निकल के आ रहा है यहाँ पे। और इसी के साथ ही साथ यहाँ पे एच जी आई जी का सपोर्ट देखने मिल जाएगा, जिसके थ्रू जो एच डी आर इफेक्ट है गेमिंग के वक्त और जो ग्राफिक्स होंगे बहुत ही तगड़े देखने मिलने वाले। तो मतलब यहाँ पे ये टीवी एकदम गेमिंग की तरह का आप यूज कर सकते हो और एक गेमिंग टीवी ही इसको आप कंसिडर करके चलिए। अब यहाँ पे बात करें एक और खास फीचर की, तो इस, इस टीवी में आपको फिल्म मेकर मोड मिल जाता है, जिसमें समझ लो डायरेक्टर ने जब भी, भी शूटिंग की है उस समय जो भी स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट यूज किया है, जैसे सेटिंग्स यूज किए, वैसा आपको इफेक्ट आपको इस मोड में देखने मिलना है, और जो कि एक बहुत अच्छी बात होगी इस टीवी की। और अब बात करें samsung के T U eight five seven zero TV के बारे में, तो ये टीवी भी आती है फोर के रेजोल्यूशन के साथ और यहाँ पे लगाया गया है V A panel. V A panel बहुत ही अच्छा कॉन्ट्रास्ट रेशियो देते हैं, लेकिन आपको जो व्यू एंगल है उसमें थोड़ा सा हल्का सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ सकता है। लेकिन यहाँ पे लगाया गया है eight bit F R C panel. F R C panel है मतलब यहाँ पे आपको वन मिलियन से भी ज्यादा कलर आपको इस टीवी में भी देखने मिलेंगे। इसी के साथ ही साथ आप यहाँ पे बात करें ब्राइटनेस निट्स और कॉन्ट्रास्ट रेशियो के बारे में, तो इस टीवी में भी आपको जो ब्राइटनेस निट्स है आपको दिखने मिल जाएगी 450 निट्स की ब्राइटनेस निट्स। और इसी के साथ ही साथ यहाँ पे जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो दिया गया है 6500 रेस टू वन का कॉन्ट्रास्ट रेशियो दिया है, क्योंकि यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी यूज की गई है वो डुअल एलईडी टेक्नोलॉजी यूज की गई है और ये एक नई टेक्नोलॉजी है जो samsung यूज करता है उनके क्यूलेड सीरीज में, लेकिन फर्स्ट टाइम samsung ने यहाँ पे यूज किया है अल्ट्रा एचडी सीरीज में। तो यहाँ पे बेसिकली डुअल एलईडी टेक्नोलॉजी करती क्या है, ये टेक्नोलॉजी प्रोड्यूस करती है कोल्ड और वार्म लाइट्स, और जिसके थ्रू प्रॉपरली जो लाइटिंग का मैनेजमेंट है बहुत ही अच्छी तरह से होता है बैकग्राउंड में। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे कलर को मैनेज करने के लिए samsung यूज कर रहा है डायनेमिक क्रिस्टल कलर टेक्नोलॉजी। ये टेक्नोलॉजी भी samsung अभी तक यूज कर रहा था क्यूलेड सीरीज में, लेकिन पहली बार अल्ट्रा एचडी सीरीज में भी देखने मिला है। मतलब यहाँ पे कलर्स बहुत ही रिच और नेचुरल देखने मिलने वाले हैं इस टीवी में। आपको बात करें टीवी के प्रोसेसर के बारे में, तो इस टीवी में लगाया गया क्रिस्टल प्रोसेसर, इसी के साथ ही साथ कॉन्ट्रास्ट इन्हांसर जैसी टेक्नोलॉजी आपको देखने मिल जाएगी और ये बेसिकली टेक्नोलॉजी बनाई गई है samsung के ही द्वारा। और यहाँ पे बात करें एच डी आर कैपेबिलिटीज के बारे में, तो इस टीवी में आपको H D R, H D R ten, H D R ten pro, H L G सभी का सपोर्ट देखने मिल जाएगा इस टीवी में। और बात करें टीवी के पी क्यू आई वैल्यू के बारे में, P Q I value basically जिन लोगों को नहीं पता उनको बता दूं, पिक्चर क्वालिटी इंडेक्स, और ये जो मेजरमेंट है ये बनाया गया है samsung के ही द्वारा, और ये वैल्यू से ही पता चल जाता है कि पिक्चर क्वालिटी कैसी होने वाली है इस टीवी में या कितनी अच्छी है, ये वैल्यू से आप डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे ये वैल्यू में आपको क्या क्या कवर होगा, पिक्चर क्वालिटी कवर होगा, ब्राइटनेस, शार्पनेस, इसी के साथ साथ कलर, जितने जो भी अच्छे होने वाले ये वैल्यू ही डिसाइड करता है। तो इस टीवी में आपको 2800 की वैल्यू दी गई है, मतलब पी क्यू आई वैल्यू 2800 का है, मतलब पिक्चर क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होने वाली है, क्योंकि ये वैल्यू अभी तक बाकी टीवीज़ में, अभी तक samsung ने जो भी टीवीज़ बनाई है इतनी पी क्यू आई नहीं थी। मतलब अब पिछले साल का जो टीवी था R U seven four seven zero उसकी टेक्नो उसकी पीक्यू जो वैल्यू थी वो भी ढाई हज़ार थी, लेकिन यहाँ पे आपको ट्वेंटी एट हंड्रेड की पीक्यू मिल रही है। मतलब इस टीवी में पिक्चर क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होने वाली है। बात करें फिल्म मेकर मोड के बारे में, जो आपको एलजी की टीवी में भी देखने मिल रहा था और वो आपको सेम इस टीवी में भी देखने मिल जाएगा। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात करें ऑटो मोशन प्लस टेक्नोलॉजी, जो आपको samsung की टीवी में देखने मिलेगा, जिसका मतलब है कि यहाँ पे आप जो भी एक्शन सीन्स देख रहे हो या फिर कोई कार रेसिंग वाला सीन देख रहे हो या फिर गेमिंग कर रहे हो, तो यहाँ पे आपको लो लेटेंसी मोड वाला भी ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको लो लेटेंसी मोड तो मिल रहा है, लेकिन वेरिएबल रिफ्रेश रेट आपको इस टीवी में नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे गेमिंग के लिए आप कर, मैं आपको सजेस्ट तो नहीं करूंगा, लेकिन यहाँ पे ठीक ठाक गेमिंग आप इस टीवी में भी कर सकते हो। और दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पे ऑडियो आउटपुट और साउंड टेक्नोलॉजी के बारे में। तो यहाँ पे आपको दो के दोनों टीवी में आपको 20 वॉट के साउंड आउटपुट देखने मिल जाएंगे, लेकिन जो साउंड टेक्नोलॉजी है वो अलग अलग है। Dolby digital decoder plus ultra surround की टेक्नोलॉजी आपको देखने मिल जाएगी एलजी की टीवी में, और दूसरी तरफ samsung की टीवी में आपको देखने मिल जाएगा डॉल्बी डिजिटल प्लस की टेक्नोलॉजी। इसी के साथ ही साथ एक खास बात यहाँ पे एलजी की टीवी में आपको देखने मिल जाएगा, जहां पे आपको मिल रहा है ए आई एकॉस्टिक ट्यूनिंग। ये टेक्नोलॉजी बेसिकली करती क्या है, समझ लो आप टीवी देख रहे हो और उस समय अगर रूम में जितने ऑब्जेक्ट्स आइडेंटिफाई करेगा और वहां पे ही सब ऑडियो आएगा, मतलब जहां पे लोग बैठे वहां पे ऑडियो प्रोड्यूस करेगा। साइड में बैठे तो साइड में ऑडियो भी जाएगा, लेकिन अगर सामने ही बैठे तो सामने ही जाएगा। तो ये ए आई एकॉस्टिक ट्यूनिंग टेक्नोलॉजी के थ्रू होता है, जो आपको एलजी की टीवी में भी देखने मिलेगा, लेकिन आपको samsung की टीवी में देखने नहीं मिलेगा। और बात करें टीवी के ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में, तो एलजी की टीवी में आपको वेब ओएस का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने मिल जाएगा, और दूसरी तरफ बात करें samsung की टीवी में, तो samsung की टीवी में आपको टाइजन का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने मिल जाएगा। और जहां तक सवाल है कंटेंट प्रोवाइडर के बारे में, तो दो के दोनों ही टीवी में जितनी भी पॉपुलर कंटेंट प्रोवाइडर है वो आपको प्री इंस्टॉल देखने मिल जाएंगे, जैसे Amazon Prime, Netflix, Hotstar, YouTube, Zee five, Alt Balaji, जितने भी पॉपुलर ऐप्स आपको प्री इंस्टॉल देखने मिल जाएंगे। और काफी ऐप्स इसमें सपोर्ट करते हैं और बहुत ही अच्छी तरह से चलते हैं, और दोनों ही ऑपरेटिंग सिस्टम बहुत ही स्मूथ और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देते हैं। इसी के साथ ही साथ अगर आपको सवाल है कि भाई इस टीवी में आप साइड लोड कर पाओगे या नहीं, या फिर कोई ऐप से आप एपीके लाओ और इंस्टॉल कर रहे हो, तो ये पॉसिबल नहीं है दो के दोनों ही टीवी में। आप चाहते हो कि कोई ऐप साइड लोड करो तो यहाँ पे आपको एक ही ऑप्शन निकल के आता है कि आप कोई भी एंड्रॉइड बॉक्स ले लीजिए या फिर फायर स्टिक ले लीजिए, जिसके थ्रू आप साइड लोड कर पाओगे। इसी के साथ ही साथ बात करें कंटेंट स्टोर के बारे में, तो एलजी की टीवी में आपको एलजी का स्टोर देखने मिल जाएगा, बहुत ही सिंपल सी बात है। और जो samsung की टीवी में आपको samsung का स्टोर देखने मिल जाएगा, जहां से आप गेम्स और ऐप डाउनलोड करके फुल एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों बात करें यहाँ पे टीवी के कनेक्टिविटी ऑप्शंस के बारे में, तो आपको दो के दोनों टीवी में तीन एचडीएमआई, दो यूएसबी पोर्ट देखने मिल जाएंगे, ईथरनेट का पोर्ट देखने मिल जाएगा, लैन पोर्ट देखने मिल जाएगा, ऑडियो वीडियो का पोर्ट देखने मिल जाएगा। मतलब जितने टीवी में रिक्वायर्ड पोर्ट्स होते हैं सभी के सभी आपको इस टीवी में देखने मिल जाएंगे। लेकिन कुछ कुछ डिफरेंस है, जैसे कि आपको एलजी की टीवी में ब्लूटूथ दिया गया है 5.0 वाला, एकदम लेटेस्ट वाला, लेकिन आपको samsung की टीवी में देखने मिल जाएगा ब्लूटूथ 4.2 वाला। तो ये एक डिफरेंस है कनेक्टिविटी को लेकर। इसी के साथ ही साथ जो एचडीएमआई पोर्ट है दो की दोनों टीवी में दिए गए हैं, लेकिन आपको LG की टीवी में आपको ई आर्क पोर्ट मिलता है, जिसको बोलते हैं एनहांस्ड ऑडियो रिटर्न चैनल। लेकिन आपको जो samsung की टीवी है उसमें आपको ए आर सी पोर्ट मिलता है, जिसको बोलते हैं ऑडियो रिटर्न चैनल। तो ये एक डिफरेंस है। इसी के साथ ही साथ आपको एस एच डी पोर्ट को लेकर एक और डिफरेंस कहना चाहूंगा कि भाई आपको LG की टीवी में H D M I C C port देखने मिलेगा, लेकिन आपको ये पोर्ट आपको एल samsung की टीवी में देखने नहीं मिलेगा। जब हम बात करें एच डी पोर्ट के बारे में तो यहाँ पे भाई जैसे मैंने कहा कि आपको 2.0 कंप्लायंट इनपुट वाले एच डी पोर्ट दिए गए हैं। तो यहाँ पे आप जो नए प्ले स्टेशन आ रहे हैं इस साल के 2020 के, जिसमें आपको 2.1 का एच डी पोर्ट देखने मिला है, तो वहां पे आप कनेक्ट कर पाओगे ये टीवी को उस प्ले स्टेशन से। लेकिन यहाँ पे एक ही कंडीशन होगी, कंडीशन ये है कि आपको भाई 4K at the rate sixty F P S पे आपको गेमिंग करनी पड़ेगी, वही आपको एक ऑप्शन मिलता है। आप 4K at the rate one twenty F P S पे गेमिंग नहीं कर पाओगे। तो ये आपको ध्यान रखना है इस टीवी को लेते वक्त, क्योंकि यहाँ पे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है स्पेशली गेमर्स के लिए। और दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं टीवी के डिजाइन के बारे में। तो बात करें LG की टीवी के बारे में, तो LG की टीवी में आपको थिन बेजल डिजाइन देखने मिल जाएगा और जो टेबल टॉप स्टैंड है वो आपको कॉमन वाला देखने मिल जाएगा, जो आपको हर एक टीवी में देखने मिलता है। लेकिन जब मैं बात करूं samsung की टीवी के बारे में तो वहां पे आपको बेजल लेस डिजाइन दी गई। मतलब अगर मैं दोनों टीवी के डिजाइन को मैं कंपेयर करूं तो मुझे samsung की टीवी की डिजाइन बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी। इसी के साथ ही साथ जो टेबल टॉप स्टैंड है वो भी अलग स्टाइल का है, मतलब आपको ऐसा बोलते हैं ना ए शेप का ऐसा टेबल टॉप स्टैंड मिलता है, जो एक टीवी को यूनिक बनाता है। अगर भाई आपको वॉल माउंट करना तो बात अलग है, लेकिन अगर आप टेबल टॉप को कंसिडर कर रहे हो डिजाइन में तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी डिज़ाइन है टेबल टॉप स्टैंड की samsung की टीवी की। इसी के साथ ये टीवी की ओवरऑल डिज़ाइन भी samsung की टीवी की यहाँ पे बहुत ही अच्छी निकल कर आती है। और दोस्तों आप बात करें यहाँ पे स्मार्ट फीचर्स के बारे में, जो यूजुअली इंडियन कस्टमर को ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं, मतलब इनफैक्ट आप शोरूम में भी जाओगे टीवी लेने के लिए तो वहाँ पे जो सेल्समैन है वो भी स्मार्ट फीचर्स को ज़्यादा प्रमोट करते हैं, ज़्यादा मार्केट करते हैं। तो आप यहाँ पे बात करें LG के U N seven three double zero में आपको देखने मिल जाएगा थिनक्यू ए आई का वॉइस एनेबल्ड रिमोट, और इसी के साथ ही गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट देखने मिल जाएगा, Apple AirPlay 2, Amazon Alexa, Apple home kit सभी का सपोर्ट आपको देखने मिल जाएगा। टीवी में आपको मीराकास्ट का सपोर्ट देखने मिल जाएगा। एडिशनली बात करें इस टीवी में आपको होम डैशबोर्ड मिलता है। होम डैशबोर्ड समझ लो ऐसा ही कुछ है, टीवी में आपको समझ लो एक डैशबोर्ड मिलता है जिसमें जितने भी रूम में स्मार्ट डिवाइसेस है, जितने भी कनेक्टेड है, आपको उस टीवी में आप वहां से कंट्रोल कर सकते हो होम डैशबोर्ड के थ्रू। इसी के साथ ही साथ आप LG के क्लाउड पे आप ऑडियो और वीडियो स्टोर कर सकते हो, आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिल जाता है। और इसी के साथ ही साथ आपको स्मार्ट स्पीकर कंपैटिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, टू वे ब्लूटूथ शेयरिंग का ऑप्शन है। और एक और खास फीचर स्पोर्ट्स अलर्ट को लेके, जहां पे समझ लो आपको रिमाइंडर मिलता है, अगर आपको वहां पे अपने टीवी को मैनेज किया है या फिर सेटिंग में ऐड किया है कि भाई आपको स्पोर्ट्स के लिए रिमाइंड किया जाए तो आपको स्पोर्ट्स अलर्ट्स आपको इस टीवी में देखने मिल जाएगा। तो ये सारे फीचर्स आपको एलजी की टीवी में देखने मिल जाएंगे। अब यहाँ पे बात करें samsung की टीवी में आपको क्या खास मिलता है स्मार्ट फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पे आपको वॉइस एनेबल रिमोट मिल जाता है। एडिशनली यहाँ पे बात करें Google Assistant, Amazon Alexa, Bixby जैसा एप्पल का सीरी, samsung का बिक्सबी, ये फीचर्स आपको देखने मिल जाएंगे। एप्पल एयरप्ले 2, ये सभी का सपोर्ट देखने मिल जाएगा इस टीवी में। इस टीवी में भी आपको स्मार्ट इंटरनेट ऑफ थिंग्स का डैशबोर्ड मिलता है। सेम जो होम डैशबोर्ड आपको एलजी की टीवी में देखने मिल रहा था, सेम यहाँ पे आपको स्मार्ट आईओटी डैशबोर्ड के नाम से आपको samsung की टीवी में देखने मिल जाएगा, जिसमें आप जो भी स्मार्ट डिवाइसेस है उसको आप इस स्क्रीन के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो। इसी के साथ ही साथ आपको samsung की टीवी में आपको मल्टी व्यू का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें समझ लो आप स्क्रीन की जो टीवी की जो स्क्रीन है उसको स्प्लिट कर दो, एक तरफ देख लो कुछ नेटफ्लिक्स से कुछ कंटेंट और दूसरी तरफ देख लो हॉटस्टार पे कुछ कंटेंट। तो ये मतलब कितना रिलेवेंट है वो मुझे नहीं पता, लेकिन ऐसा कुछ आपको इस टीवी में ऐसा स्मार्ट फीचर देखने मिल जाएगा। इसी के साथ ही साथ आपको टैप व्यू का फीचर मिलता है। टैप व्यू फीचर समझ लो आपने टीवी फोन को टैप किया टीवी पे, कंटेंट शेयरिंग चालू, मतलब जो भी आप फोन में देख रहे थे आप सीधा सीधा टीवी में देख पाओगे। तो ये सारे फीचर्स आपको देखने मिल जाएंगे samsung की टीवी में। एडिशनली यहाँ पर आपको एम्बिएंट मोड का फीचर मिलता है। एम्बिएंट मोड समझ लो आपने टीवी में कुछ लगा दिए वॉल पे, स्लाइड शो के कुछ फोटोज, तो वो इतनी अच्छी तरह से प्ले होंगे जैसे आपको लगेगा कोई फोटो फ्रेम लगाएगा। तो यहाँ पे एम्बिएंट मोड का भी फीचर एक अच्छा फीचर निकल के आता है इस टीवी में। और दोस्तों एक और पॉइंट मैं कहना चाहूंगा टीवी के केबल मैनेजमेंट को लेकर, जो samsung की टीवी में आपको जो एकदम नीट और क्लीन केबल मैनेजमेंट दिया गया, लेकिन आपको वो चीज आपको एलजी की टीवी में देखने नहीं मिलेगी। तो ये कुछ डिफरेंसेस है। इसी के साथ ही साथ आप सवाल उठता है भाई टीवी के प्राइस और उसके साइज के बारे में। टीवी के प्राइस और साइज, क्या बात है। तो टीवी के पहले बात कर लेते कौन कौन से वेरिएंट्स आपको देखने मिलेंगे। तो जहां पे आपको LG UN7300 में पांच वेरिएंट्स मिलते हैं और जो शुरू होती है 43 से 50, 55, 65 और 70 इंच, ये पांच वेरिएंट्स आपको देखने मिल जाएंगे। दूसरी तरफ बात करें samsung की टीवी में, तो samsung की टीवी में आपको तीन वेरिएंट देखने मिलेंगे, जो होगा एक 43 का, 55 और 65, ये तीन वेरिएंट्स आपको देखने मिलेंगे। और अब आप स्क्रीन पे देख सकते हो तीनों दो के जितने भी वेरिएंट्स है उसके प्राइस और उसके साइज। दोस्तों यहाँ पे मैं दोनों ही टीवी को समराइज करूँ तो यहाँ पे मैं अगर बात करूँ एलजी की टीवी के बारे में, तो एलजी में आपको बहुत ही अच्छा गेमिंग ऑप्शन देखने मिल जाएगा, जहां पे आपको वेरिएबल रिफ्रेश रेट मिल रहा है, ऑटो लो लेटेंसी मोड मिल रहा है, जिसके थ्रू आपका गेमिंग का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो जो गेमर्स है उनके लिए तो भाई कोई भी सेकंड थॉट लेने की जरूरत नहीं, आप आंख बंद करके टीवी ले लीजिए, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस होने वाला है इस टीवी में। लेकिन बस जैसे मैंने बताया कि आपको जो नए प्ले स्टेशन है और एक्सबॉक्स, उसमें आपको एक चीज मैनेज करनी है, जो मैंने बताया कि 4K at the rate sixty FPS वाला। इसी के साथ ही साथ बात करें samsung की टीवी के बारे में तो samsung के लिए भाई यहाँ पे आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिल रही है, अच्छा ऑडियो है, प्रोसेसर भी अच्छा और PQI भी बहुत ही अच्छा है। मतलब पिक्चर क्वालिटी में आपको यहाँ पे कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा। लेकिन ध्यान रखें व्यू एंगल से अगर आपका रूम बड़ा है तो आपको LG की टीवी लेनी चाहिए, लेकिन अगर आप सामने से ही बैठ के देखने वाले हो तो यहाँ पे आपको samsung की टीवी कंसीडर कर लेनी चाहिए। और बाकी आप मुझे बताओ कि आप अपने लिए कौन सी टीवी ले रहे हो इस साल, और आपका कोई सवाल सुझाव कोई भी राय हो तो मुझे जरूर बताना कमेंट सेक्शन में। और एक और बात मैं कहना चाहूंगा samsung की टीवी के बारे में, और आप लोग मुझे मालूम है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखने वाले हो कि भाई samsung की टीवी में आपको tu8570 ये मॉडल में बहुत सारे light bleeding इश्यूज आ रहे हैं, और ये बात सच है, काफी लोगों को प्रॉब्लम हुई और samsung वाले ने बहुत ही अच्छी उनको सर्विस भी दी और वो रिप्लेस भी किया उन्होंने, ठीक है, और दूसरा यूनिट भी दिया। तो ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही है, कुछ कुछ यूनिट्स में प्रॉब्लम है, ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, तो इस पे हम लोग कुछ नहीं कर सकते, ये आपका लक पे डिपेंड करता है। हो सकता है आपको वो गंदा वाला यूनिट मिल जाए या फिर ना भी मिले, तो ये कुछ कुछ यूनिट्स में है और ये मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है जैसा मैंने कहा, तो ये हो सकता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि टीवी खराब है, ये आपको ऐसा कभी भी ये थिंकिंग नहीं लानी कि भाई टीवी खराब है। और कुछ भी प्रॉब्लम होता है या फिर जैसे आपको टीवी रिसीव होती है तो आप light bleeding एक वीडियो है यूट्यूब पे ही है, वो आप डाउनलोड आप प्ले कीजिए और चेक कीजिए कि मतलब कोई भी लाइट वहां पे कुछ ऐसा कुछ ब्लीडिंग आपको दिख रहा है, और अगर आपको दिख रहा है तो तुरंत आप सर्विस सेंटर को उनको कांटेक्ट कीजिए, LG की टीम को, और उनको बोलिए भाई टीवी रिप्लेस करना है, और वो इजीली रिप्लेस कर देंगे क्योंकि samsung की टीम को भी इसके बारे में पता है। दोस्तों यही थी सारी डिटेल्स जो आपको समझ में आ गई कि आपने डिसीजन ले लिया या कौन सी आपको टीवी लेनी चाहिए या नहीं। फिर भी कोई भी सवाल, कोई भी सुझाव, कोई भी राय हो जरूर लिखिए कमेंट सेक्शन में। कुछ भी सवाल हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो, वहां पे भी मैं आपके सवालों के जवाब दे दूंगा। इसी के साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, और जो लोग नए सब्सक्राइब करो जल्दी से जल्दी भाई, हम लोग को दस हजार कंप्लीट करने हैं इस महीने या फिर अगले महीने के अंतिम में, और इंस्टाग्राम पे फॉलो करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। Till then keep smiling and keep watching happy guide. Bye bye.